इस नियूस इस प्रेजेंटिट बाई बी के हार्डवेर स्टोर, डिडवी टिकर हमीरपुर, सभी प्रकार के पेंट, हार्डवेर, प्लाइवोड, टिंबल, टाइल्स और मार्बल के लिए संपरक करें कोरोना से निपटने के प्रयासों में हिमाचल के साथ खड़ी केंद्र सरकार कोविड-19 की चुनोतियों से निपटने के लिए हिमाचल सरकार कर रही है निरंतर प्रयास प्रदेश सरकार के इन प्रयासों को और मजबूती देने के लिए हर संभव मदद के लिए तयार है केंद्र सरकार प्रदार मंतरी नरेंद्र मोदी ने राजी के मुख्य मंतरी जैराम ठाकूर से फोन पर COVID-19 की मौजूदा स्थिती के संबंध में विस्तार पूर्वग जानकारी ली सूबे के मुख्या ने शीश ने त्रित्व को कोविट का संक्रमन ठामने के लिए सरकार की ओर से किये जा रहे कारगर प्रयासों और मरीजों के उपचार के लिए दी जा रही सुविधाओं के बारे में अवगत कराया इसके अलावा कोविट-19 संक्रमन के मामलों ऑक्सीजन की उप्लवधता, अस्पतालों में बैट, ऑक्सीजन, सिलेंडर, टीका करण और कोविट के इलाज के लिए अवश्यक दवाईयों की उप्लवधता के बारे में भी पूरी जानकारी दी इस मुश्किल घड़ी में प्रधानमंत्री ने महमारी से निपटने के लिए केंद्र की ओर से हर संभव सहायता प्रधान करने का आश्वासंदिया नहीं होगी ऑक्सीजन की कमी प्रदेश में ऑक्सीजन की आवश्यक्ताओं को पूरा किया जा सके इसके लिए मुख्यमंत्री जैराम ठाकुर ने प्रधानमंत्री से प्रदेश के वर्तमान ऑक्सीजन कोटे को 15 मीटरिक टन से बढ़ा कर 30 मीटरिक टन करने का आग रह किया इससे पहले राज्य सरकार ने केंद्र सरकार से प्रदेश के लिए 5000D टाइप और 3000B टाइप सिलेंडर उपलब्द करवाने का आग रह किया मुखे मंत्री जैराम ठाकुर ने प्रधान मंत्री से प्रदेश को पर्याप्ट वैक्सीन उपलब्द करवाने का भी आग्रह किया है ताकि 18 से 44 वर्ष की आयू के व्यक्तियों के लिए भी टीका करन अभ्यान आरंभ किया जा सके प्रधान मंत्री ने राज्य सरकार को उन जिलों में ध्यान के इंद्रित करने का सुझाव दिया जहां पॉजिटिविटी दर अधिक है और कोविट का जादा प्रभाव है हारेगा कोरोना जीतेगा हिमाचल सब्सक्राइब कीजिए मैं आपको विश्वास दिलाता हूं आप निराश नहीं होंगे भले आप एक महीं नई चैनल को फॉलो करके देखिए आपको मिलेंगे यहां जागरुपता से जुड़ी हो वीडियो और आपके परिवार आपके समास से जुड़ी हो वीडियो सर्च कीजिए जीवन उत्सा न्यूज फेस्बुक पे और यूट्यूब पे